जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं आरपीएफ भर्ती के बारे में, यानी कि railway protection force के बारे में, जिसे हम लोग हिंदी में रेलवे सुरक्षा बल बोलते हैं। और आप सभी को बता दें कि 18,000 पदों पर आपका भर्ती होने वाला है, जिसमें कांस्टेबल और एएसआई का पोस्ट रहेगा। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाला है इस भर्ती के बारे में। तो अगर आप सभी आरपीएफ भर्ती में जाना चाहते हैं या इसकी तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को इस भर्ती के बारे में बता देते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। उसके बाद आप सभी को इसका जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में इस भर्ती के बारे में बताया गया है वो भी आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 18,000 आपका पोस्ट रहेगा। 18,000 अप्रॉक्स में बताया गया है, हालांकि फिक्स अभी पोस्ट के बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन 18,000 जो है आपका पोस्ट 100% रहने वाला है। इसके बाद पोस्ट नेम की बात करें तो कांस्टेबल और एसआई का पोस्ट रहेगा, जिसमें मेल और फीमेल दोनों के लिए 50-50% पोस्ट रहने वाला है। इसके बाद अप्लाई मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, ऑनलाइन आपका अप्लाई होगा। Who can apply तो ऑल इंडिया कैंडिडेट और ऑल इंडिया ये जॉब भी होता है मेल और फीमेल दोनों के लिए। Job location and exam centre की बात करें तो all over in India. Application fee आपका 500 रुपया रहेगा और SC ST के लिए 250, जनरल OBC के लिए 500। लेकिन 400 रुपया आपका CBT exam के दौरान जो है वापस आ जाएगा जब आप CBT exam देंगे तो, और 250 रुपया SC ST का जो है आ जाएगा। तो ये जो है इसका एप्लीकेशन फ़ी है। इसके बाद बात करें सैलरी की तो ट्रेनिंग पीरियड में 21,700 मिलेगा, उसके बाद धीरे धीरे आपका सैलरी बढ़ेगा। age limit 18 से 25 होना चाहिए जनरल कैंडिडेट के लिए। अगर आप जनरल से हैं तो 1 अप्रैल 2021 के अकॉर्डिंग एज काउंट होगा। SC ST को 5 वर्ष का छूट मिल जाएगा और OBC को 3 वर्ष का छूट इसमें एज में मिलेगा और EBC को भी 3 वर्ष का छूट मिलेगा। इसके बाद बात करें अगर इसकी हाइट की तो 165 सेंटीमीटर हाइट रहता है मेल का, फीमेल का 157 सेंटीमीटर और नॉर्थ इंडिया जोन कैंडिडेट का 162 सेंटीमीटर मेल का और फीमेल का 155 सेंटीमीटर। चेस्ट की बात करें तो 80 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर फुलाकर 85 सेंटीमीटर करना होगा। एसटी कैंडिडेट का 77 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर फुलाकर 82 सेंटीमीटर करना होगा। रनिंग टेस्ट की बात करें तो रनिंग टेस्ट में आपका 1600 मीटर रनिंग होगा और रनिंग जो है आपको अप्रॉक्स 6 मिनट का टाइम दिया जाता है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं 5 मिनट नहीं 6 मिनट जो है आपका टाइम इसमें रहता है। इसके बाद आपका हाई जंप होगा, लॉन्ग जंप होगा। यहाँ पे रनिंग टेस्ट फीमेल के लिए भी दिया गया है। इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा आप सभी के लिए फिजिकल टेस्ट को लेकर।
एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो 10th पास होना चाहिए कांस्टेबल के लिए, और अगर आप एएसआई के लिए करते हैं तो आपका ग्रेजुएट होना चाहिए, यानी कि आप बीए, बीएससी, बीकॉम जो भी है आप ग्रेजुएट होना चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस में आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, पीएचडी होगा, पीईटी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। इसकी अप्लाई डेट आपको बता दें मार्च के लास्ट वीक से शुरू होने वाला है और अप्रैल के सेकेंड वीक तक इसका अप्लाई चलने वाला है, यानी कि इसका टेंटेटिव डेट आप सभी को हम बता रहे हैं। मार्च लास्ट वीक से जो है इसकी अप्लाई शुरू हो जाएगा और अप्रैल सेकेंड वीक तक जो है इसका अप्लाई आपका होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं रेलवे करेगा 18,000 जवानों की भर्ती। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दें कि ये जो नोटिस है ये 2-3 मंथ पुराना है, लेकिन आपकी जो भर्ती है यही भर्ती आपका आने वाला है और इसमें इसी भर्ती के बारे में बताया गया है। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि आप सभी को पता है कि 2018 में आरपीएफ का भर्ती आया था। 2018 में ये वैकेंसी आया था। 2018 के बाद रेलवे मंत्री पीयूष गोयल ने बताए थे कि 2019 में आपका वैकेंसी आ जाएगा दिसंबर मंथ में, फिर से new vacancy. लेकिन 2019 में उन्होंने ट्वीट करके भी बताए थे कि आपका वैकेंसी आने वाला है, लेकिन वैकेंसी नहीं आ पाया। और उसके बाद तो 2020 में आप सभी को पता है क्या हुआ था। 2020 में लॉकडाउन और कोविड-19 के कारण भर्ती को डिले कर दिया गया। इसके बाद आपका फाइनली जो है 2018 के बाद 2021 में भर्ती होने वाला है और ये वैकेंसी 18,000 पदों पर होगा। हालांकि अगर 19 में आता 2019 में तो 9,000 पदों पर ही होता, लेकिन 2021 में आपका 18,000 पदों पर भर्ती होने वाला है और ये वैकेंसी इस साल आपका होगा। कब तक इसकी अप्लाई शुरू होगा इसके बारे में मैंने आपको बता चुके हैं और इसी मंथ में आपका अप्लाई होने की संभावना है। लास्ट वीक तक आपकी जो है भर्ती का नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए। तो दोस्तों यही था वीडियो, I hope आप सभी समझ गए होंगे। और वैकेंसी काफ़ी दिनों से आरपीएफ में नहीं आ रहा है, इसलिए आपका वैकेंसी आएगा इस साल 100%। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।